Good morning class 4. How are you all? I hope you all are fine. So this is your Hindi period. So class अपनी Hindi literature की नोटबुक निकालिए। जैसा कि आपको पता है कि कल आपका क्या है? फॉर्मेटिव है हिंदी का, राइट? तो आज हम एक रिवीजन worksheet सॉल्व करेंगे, ओके? ये रिवीजन worksheet आपको बिल्कुल इसी तरह अपनी Hindi literature की नोटबुक में सॉल्व करनी है। तो अपनी नोटबुक ओपन कीजिए, हेडिंग लिखिए रिवीजन worksheet, स्केच पेन से लिखेंगे रिवीजन worksheet. ये रिवीजन worksheet कौन से पार्ट पर बेस्ड है? पाठ जल बचाओ। Okay, take out your pencil and eraser. Now class, सबसे पहले आज की दिनांक डालेंगे हम। आज कितनी दिनांक है? हिंदी में डालेंगे 24 मई 2021। कितनी मई है आज? 24 मई 2021। तो क्लास पहला प्रश्न नोट डाउन करना है आपको अपनी नोटबुक में। निम्न शब्दों के अर्थ लिखिए। इन शब्दों के आपको क्या लिखने हैं? अर्थ लिखने हैं। तो क्लास पहला शब्द है व्याकुल। व्याकुल का अर्थ क्या होता है? परेशान। व्याकुल का अर्थ होता है परेशान। दूसरा शब्द है दृश्य। दृश्य मतलब क्या होता है? चित्र। दृश्य का अर्थ होता है चित्र। तीसरा है व्यर्थ। व्यर्थ मतलब होता है बेकार। व्यर्थ का अर्थ क्या होता है? बेकार। चौथा है जमा। जमा का अर्थ क्या होता है? इकट्ठा। जमा का अर्थ होता है इकट्ठा। अब प्रश्न दो लिखना है आपको। प्रश्न दो है, सिंचाई के लिए पानी किससे निकालना पड़ता था?
जहाँ पे क्लास सिर्फ प्रश्न दिया हो वहाँ पे आपको उस प्रश्न का पूरा आंसर लिखना है हमेशा। जहाँ आपको ऊपर प्रश्न दिया होगा कि इस इन प्रश्नों का एक शब्द में उत्तर दो, तो वहाँ पे आपको उन क्वेश्चंस का सिर्फ वन वर्ड में ही आंसर देना है। बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं लिखा है तो आपको इस प्रश्न का पूरा उत्तर लिखना है। सिंचाई के लिए पानी किससे निकालना पड़ता था? हमने पाठ में क्या पढ़ा था? सिंचाई के लिए पानी ट्यूबवेल से निकालना पड़ता था। सिंचाई के लिए पानी ट्यूबवेल से निकालना पड़ता था। आप सबको पता है ना, आपको इतना बड़ा बड़ा ही लिखना है, छोटा छोटा कोई नहीं लिखेगा, ओके। अगला प्रश्न है, सभी जानवर शेर के पास क्यों गए थे? इसका उत्तर क्या पढ़ा था हमने? संकट से बचने के लिए सभी जानवर शेर के पास गए थे। संकट से बचने के लिए सभी जानवर शेर के पास गए थे। ओके एवरीवन, अब है प्रश्न चार। प्रश्न चार में आपको क्या करना है? निम्न शब्दों के एक एक पर्यायवाची शब्द लिखिए। इन शब्दों का आपको क्या लिखना है? एक एक पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द मतलब आप सबको पता है ना, एक ही शब्द के बहुत सारे अर्थ होते हैं, उन्हें हम क्या बोलते हैं? पर्यायवाची शब्द बोलते हैं। तो पहला है धरा। धरा का अर्थ क्या, सॉरी, धरा का पर्यायवाची शब्द होता है धरती। बहुत सारे होते हैं तो उनमें से हमने एक लिखा है यहाँ पे धरती। दूसरा है बादल। बादल का पर्यायवाची शब्द होता है मेघ।
अगला है मीन। मीन का पर्यायवाची शब्द होता है मछली। डन। अब है हमारा प्रश्न पाँच। प्रश्न पाँच में बोला जा रहा है, निम्न शब्दों को बहुवचन में बदलिए। एक वचन और बहुवचन आपको पता है ना, एक से अधिक चीज़ों के लिए हम क्या बोलते हैं उन्हें? बहुवचन। एक फ़सल और अधिक क्या होंगी? बहुवचन में इसको क्या लिखेंगे हम? फ़सलें। फ़सल, फ़सलें। लड़ाई, लड़ाइयाँ। लड़ाई, लड़ाइयाँ। अगला है ऋतु। ऋतु का क्या होता है बहुवचन? ऋतुएँ। ऋतु, ऋतुएँ। अगला है बात। बात का होता है बातें। बात, बातें। अब है प्रश्न छः। क्लास, ये प्रश्न आपका ग्रामर पार्ट से है, ओके? दी गई गिनती को शब्दों में लिखो। हिंदी लैंग्वेज में आपकी क्या आ रही है? एक से लेके बीस तक की गिनती आ रही है ना? तो आपको इस गिनती को किसमें लिखना है? शब्दों में लिखना है, मतलब इनकी स्पेलिंग लिखनी है। तो ये क्या लिखा है? ग्यारह। ग्यारह कैसे लिखते हैं हम? ग्यारह। ग्यारह। नेक्स्ट है, ये क्या लिखा है? वन और नाइन, यानी कि उन्नीस। उन्नीस। अगला है आठ। अगला है पाँच। अगला है अठारह।
अठारह। और लास्ट में क्या लिखा है? तीन। डन एवरीवन तो क्लास ये वर्कशीट हमने अभी जो सॉल्व की और लास्ट हमने एक और वर्कशीट रिवीजन वर्कशीट सॉल्व की है, ठीक है? आपको इन सभी वर्कशीट्स को अच्छे से पढ़ना है अपने फॉर्मेटिव्स के लिए। Okay class so that's all for today bye bye take care.